इंडियन पॉलिटी के आज के लेक्चर में हम बात करेंगे भारतीय संविधान में वर्णित नागरिकता की। अगर हम इसकी चर्चा की बात करें तो इसकी चर्चा संविधान के भाग दो में की गई है और जो अनुच्छेद है पाँच से ग्यारह तक उसमें इसकी चर्चा की गई है। अगर हम नागरिकता के स्रोत की बात करें तो यह ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है और ब्रिटेन के संविधान में एकल नागरिकता का प्रावधान है, जो भारत के संविधान में भी किसका प्रावधान है तो एकल नागरिकता का प्रावधान है। अगर हम इसके ट्रिक की बात करें तो इसका ट्रिक है नाग देव। नाग से हो जाएगा नागरिकता, देव से हो जाएगा दो। तो संविधान के भाग दो में किसकी चर्चा है तो नागरिकता की चर्चा है। और अगर हम सिंगल Citizenship को याद करें तो हम जानते हैं एक कोर्स होता है बीएससी, बैचलर ऑफ साइंस जिसे कहते हैं, उससे हम याद कर सकते हैं बी से हो जाएगा ब्रिटेन, एस से हो जाएगा सिंगल और ये सी से हो जाएगा Citizenship. तो इसमें आप देख सकते हैं तो ब्रिटेन से लिया गया है सिंगल Citizenship और भारत के संविधान में किसका प्रावधान है तो सिंगल Citizenship का प्रावधान है। आइए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि भारतीय संविधान में कौन-कौन से अनुच्छेद हैं जो नागरिकता को डील करते हैं। तो अगर हम देखें तो अनुच्छेद पाँच, अनुच्छेद छः, अनुच्छेद सात, अनुच्छेद आठ, अनुच्छेद नौ और अनुच्छेद दस तथा ग्यारह, ये अनुच्छेद हैं जो नागरिकता को डील करते हैं। अगर हम अनुच्छेद पाँच की बात करें तो उसमें संविधान जो प्रारंभ हुआ था उस तारीख से जो प्रत्येक व्यक्ति भारत का देश का नागरिक समझा जाएगा जो भारतीय क्षेत्र में जन्मा हो, जो भारतीय क्षेत्र में उसका जन्म हुआ हो या उसके माता-पिता का जन्म हुआ हो या जन्म के मतलब भारत का जो संविधान लागू हुआ था उससे पहले वो पाँच वर्ष निवास किया हो, जो एनी बेसेंट जी थी, एनी बेसेंट, उनको इसी आधार पर नागरिकता प्रदान किया गया था, क्योंकि संविधान लागू जब हुआ था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, उससे पाँच वर्ष पहले यहाँ पे अधिवास करती थी, निवास करती थी। इस कारण से एनी बेसेंट जी को आर्टिकल पाँच के आधार पर नागरिकता प्रदान की गई थी। उसके बाद आर्टिकल छः की बात करें तो आर्टिकल छः में है कि जो, जो व्यक्ति पाकिस्तान से भारत आए हों, पाकिस्तान से भारत आए हों, अगर आप देख सकते हैं तो पाकिस्तान में है रांची शहर और यहाँ पे भारत में, यहाँ कराची शहर है पाकिस्तान में और भारत में है रांची। तो जो कराची से रांची आए हों उनके लिए प्रावधान किया गया था कि अगर वह भारत में आता है तो वह भारत का नागरिक समझा जाएगा यदि वह भारत में जन्मा हो या उसके माता-पिता में से कोई भारत में जन्मा हो। लेकिन एक डेट रखा गया था उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस से पहले अगर भारत में चला आया है तभी वह भारत का नागरिक होगा, नहीं तो पंजीकरण उसे कराना पड़ेगा। उसके बाद फिर अगर देखें तो आर्टिकल सात में, तो आर्टिकल सात में यह प्रावधान है कि जो भारत से पाकिस्तान चले गए थे उस दौरान भारत से इंडिया टू पाकिस्तान गए थे, फिर से वो इंडिया लौटे थे। तो इंडिया में जो प्रवचन किए थे उनके आधार पर अगर देखेंगे तो वो प्रत्येक व्यक्ति अगर एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद अगर आया है तो वह भारत का नागरिक समझा जाएगा। उसके बाद अनुच्छेद आठ है, उसमें भारतीय मूल के व्यक्ति जो भारत से बाहर रहते थे, क्योंकि आज़ादी के समय कई लोग भारत के बाहर जो है आज़ादी की लड़ाई के लिए चले गए थे। जैसे अगर मान लीजिए उधम सिंह को देखें तो उसके बाद फिर मैडम भीखाजी कामा को देखें तो ये सब आज़ादी के लिए, आज़ादी की लड़ाई लड़ने के लिए भारत के बाहर चले गए थे। तो उनके भी कुछ न कोई ना कोई पुत्र और पत्नी जो भी हैं उनके नागरिकता के संबंध में यह आर्टिकल जोड़ा गया था। तो इसमें कहा गया था भारतीय मूल का व्यक्ति यदि भारत से भारत भारत के बाहर निवास करता है तो भारत का नागरिकता प्राप्त कर सकेगा। उसके बाद आर्टिकल नौ में है कि अगर कोई स्वेच्छा से किसी विदेशी राष्ट्र को की नागरिकता ग्रहण कर लेता है, किसी भी अन्य देश की नागरिकता अगर ग्रहण करता है तो स्वयं ही इसकी नागरिकता नहीं रहेगी, तो नागरिकता नहीं रहेगी, नौ में इसकी चर्चा है। उसके बाद फिर अगर देखें मतलब भारत की नागरिकता जो है समाप्त हो जाएगी, आर्टिकल नौ में चर्चा है अगर किसी अन्य देश की नागरिकता ग्रहण करता है। आर्टिकल दस की बात करें तो जो नागरिकता का अधिकार है वो उसका बना रहना है कि नागरिकता कब तक बनी रहेगी। अगर आप संविधान विरोधी कार्य नहीं करते, राष्ट्र विरोधी कार्य नहीं करते तो आपकी नागरिकता बनी रहेगी, अन्यथा अगर आप ये कार्य करते हैं तो आपकी नागरिकता छीनी जा सकती है। उसके बाद है आर्टिकल ग्यारह, जिसमें यह कहा गया है कि नागरिकता असंबंधित उपबंधों को जो भी, भी नियमित करना है, जिसके उसके लिए जितने भी नियम बनाना है, उसकी समाप्ति करना है, अर्जन करना है, तो उसके लिए जो विधि बनाएगी उसके किसके पास शक्ति है, तो संसद के पास है। तो अगर देखें तो संसद क्या है, तो सेंट्रलिस्ट का विषय है, संघ सूची का विषय। तो संघ के पास क्या होगी, का जो नागरिकता संबंधी कानून बनाने का प्रावधान होगा वो संघ के पास होगा। तो इसी आधार पर संघ ने जो नागरिकता अधिनियम 1955 है उसको निर्माण किया। तो Citizenship एक्ट 1955, उसके बाद फिर ये है अर्जन के तरीके, उसके बाद एक समाप्ति के तरीके। तो अर्जन के तरीकों में जो है पाँच प्रकार के अर्जन के तरीके हैं और तीन प्रकार के जो हैं त्याग के तरीके हैं, क्या नागरिकता कैसे समाप्त की जा सकती है। तो अगर हम देखें अर्जन के तरीके तो उसका एक ट्रिक है जय प्रभु देवा। तो जय से हो जाएगा जन्म से, प्र से हो जाएगा जो है पंजीकरण के आधार पर, भू से हो जाएगा अर्जित भूभाग के आधार पर, दे से हो जाएगा देशीकरण के आधार पर या प्रकृतिकरण के आधार पर, उसके बाद फिर वा से हो जाएगा वंश के आधार पर, ये आप देख सकते हैं। और यहाँ हम देखें तो जन्म के आधार पर, पंजीकरण के आधार पर, अर्जित भूभाग के आधार पर, देशीकरण के आधार पर, वंश के आधार पर। और अगर हम समाप्ति के तरीकों को देखें, समाप्ति के तीन तरीके हैं। एक स्वैच्छिक त्याग, अगर वह स्वेच्छा से कोई व्यक्ति भारत की नागरिकता त्याग करना चाहता है तब, और दूसरा है बर्खास्त या अन्य देश की नागरिकता ग्रहण करने पर, अगर कोई व्यक्ति दूसरे देश की नागरिकता ग्रहण कर लेता है तो उसे भारतीय नागरिकता से बर्खास्त कर दिया जाएगा। और तीसरा है वंचित करने पर। तो वंचित कब किया जाएगा? जब वह संविधान विरोधी कार्य करेगा। इससे पहले हम आर्टिकल 10 में भी बताए थे कब तक नागरिकता बना रहेगा, तो वही प्रावधान इसमें आगे भी जोड़े गए थे। और आ, इनको हम बहुत विस्तार में जानने की जरूरत नहीं है, बस ये है कि कोई स्वेच्छा से त्याग सकता है, मतलब अपने अगर मन से अगर चाहे तो त्याग सकता है, और अगर दूसरे देश की नागरिकता ग्रहण कर लेता है तो उसकी नागरिकता भारत की नागरिकता चली जाएगी। और जो नागरिकता से वंचित करने का प्रावधान है, अर्थात वह जब संविधान विरोधी या राष्ट्र विरोधी काम करेगा तो नागरिकता से वंचित हो जाएगा। उसके बाद अगर हम देखें तो अर्जन के तरीकों को विस्तार में जानते हैं तो जन्म के आधार पर पहला है। तो जो प्रारंभिक संविधान था भारत का, उसमें यह प्रावधान किया गया था कि जो भी व्यक्ति भारत में जन्मा हो, संविधान जब लागू हुआ था तो उसके उसी दिन या फिर उसके बाद, उस दिन या उसके बाद भारत में जन्मा हो, वह भारत का नागरिक होगा। लेकिन नागरिकता संशोधन अधिनियम 1986 जो था, पहला जो संशोधन था नागरिकता का, उसमें कुछ परिवर्तन किए गए और यह कहा गया, क्योंकि बहुत समय बीत गया था तो उस दौरान ये था कि कोई भी व्यक्ति बाहर बाहर से आके भारत में जन्म ले सकता था, तो अपने बच्चों को जन्मा सकता था। तो इसके कारण इसमें कुछ परिवर्तन किए गए और यह कहा गया कि अगर उस व्यक्ति के माता-पिता या दोनों में से कोई भारत का नागरिक होगा, तभी अगर वह भारत में जन्म लेता है तभी वह भारत का नागरिक होगा। और यही प्रावधान जो भारत नागरिकता संशोधन अधिनियम 2003 था, इसमें भी कुछ प्रावधान अलग जोड़े गए। उसमें यह कहा गया कि उसके जन्म के समय उसके माता-पिता या दोनों में से एक के पास भारत का नागरिकता होनी चाहिए और दूसरे के पास वैलिड डॉक्यूमेंट होना चाहिए, अर्थात तो अवैध रूप से भारत में प्रवासी नहीं होना चाहिए। उसके बाद फिर वंश के आधार पर जो दूसरा था, वंश के आधार पर, तो इसमें यह कहा गया था कि कोई भी व्यक्ति जो भारत के बाहर जन्मा हो, वंश के आधार पर उसे नागरिकता तभी मिलेगी जब यदि वो भारत के बाहर जन्मा हो और भारत का नागरिक बन सकता है यदि उसके माता पिता के पास भारत की नागरिक, मतलब कि इससे पहले जो भारत के नागरिक रहे हों। लेकिन उन्नीस सौ बानवे में नागरिकता संशोधन उन्नीस सौ अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के तहत यह प्रावधान जोड़ा गया कि कोई भी व्यक्ति जो भारत के बाहर जन्म लिया हो वह भारत का नागरिक तभी हो सकता है जब उसके माता पिता या दोनों में से कोई जन्म के समय भारत का नागरिक हो। पहले क्या था कि वो जो भारत के नागरिक होने चाहिए, मतलब कि जब वो अगर कोई व्यक्ति जन्म लेता है तो उसके माता पिता में से कोई अगर भारत के नागरिक रहे हैं तो उसको भारत की नागरिकता मिल जाएगी। लेकिन उन्नीस सौ बानवे में संशोधन किया गया और यह कहा गया कि जन्म के समय अगर उसके माता पिता में से कोई एक भारत का नागरिक होगा तभी उसको वंश के आधार पर नागरिकता प्रदान की जाएगी। उसके बाद अगला है पंजीकरण के आधार पर। तो पंजीकरण के आधार पर जो है, जो भारतीय नागरिक से कोई अगर विवाह करता है विवाह करने वाला व्यक्ति, चाहे महिला हो चाहे पुरुष, और भारतीय मूल का व्यक्ति जो पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन होते हैं, अर्थात अगर हम देखें पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन, तभी नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं जब वह आवेदन से पूर्व भारत में सात वर्ष तक रहा हो। तो अगर वह आवेदन करने से पहले अगर भारत में सात वर्ष तक रहा है तभी वह भारत की नागरिकता प्राप्त कर सकता है। और दो चीज़ें हैं, अगर वह पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन है या फिर भारतीय नागरिक से विवाह करता है तब। और प्राकृतिक रूप से या देशीकरण के आधार पर नागरिकता, तो इस आधार पर उन व्यक्ति को नागरिकता मिलेगी जो संविधान के आठवीं अनुसूची में वर्णित बाईस भाषाएँ हैं, उनके उनमें से एक को किसी को जानता हो और या तो विज्ञान, दर्शन, कला, साहित्य और मानव उन्नति से संबंधित हो, किसी प्रकार से संबंधित हो। जैसे कला से संबंधित थे जो अदनान सामी थे पाकिस्तान के, उनको भारत की नागरिकता मिली थी, तो इसी आधार पर मिली थी। उसके बाद फिर यदि वह भारत में मतलब कि बारह वर्ष में निवास किया हो, ग्यारह वर्ष वह पंजीकरण के बाद और एक वर्ष पंजीकरण से पहले, और नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 में यह प्रावधान जो 12 वर्ष का था इसे घटाकर पाँच वर्ष कर दिया गया। अगला है अर्जित भूभाग के आधार पर। तो यदि कोई मतलब कि किसी भी विदेशी क्षेत्र को का भारत में विलय होता है, जैसे सिक्किम का हुआ था 1975 में, सिक्किम, क्योंकि उस पर पहले चुग्याल वंश का शासन था, तो 1975 में यह भारत में विलित हो विलय हो गया था। और अगर गोवा देखे, पुर्तगाल का शासन था, और उसके बाद फिर पुदुचेरी देखे, फ्रांस का शासन था, तो ये सब जब भारत में विलय हुए तो स्वतः ही इसके जो नागरिक थे उनको क्या हुआ, भारत की नागरिकता प्राप्त हो गई। तो इसके नागरिक जो है स्वतः ही भारत के नागरिक हो जाएँगे, जो भी निवासी थे वो भारत के नागरिक हो जाएँगे। आगे अगर हम देखें तो नागरिकता अधिनियम में कितने बार संशोधन किए गए हैं, तो नागरिकता अधिनियम 1955 में जब से बना है उसके बाद से इसमें छः बार संशोधन किए गए थे। पहला संशोधन जो किया गया था उन्नीस सौ छियासी में किया गया था, और उसके बाद दूसरा उन्नीस सौ बानवे में, तीसरा 2003 में, और चौथा जो है 2005 में, पाँचवां जो है वो, वो है 2015, और छठा जो है वो 2019 में किया गया था। और अभी जो न्यूएस्ट संशोधन है, सबसे नया संशोधन वो कौन सा है, तो 2019 का संशोधन है। आइए हम इन संशोधनों को विस्तार में जानते हैं। तो पहला है नागरिकता संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी। इसमें देखिए पूर्व में क्या प्रावधान थे और जो बाद में क्या प्रावधान किए गए संशोधन के बाद, इनको हम देखें तो संविधान के जैसे पूर्व में जो प्रावधान थे उसमें यह कहा गया था कि संविधान के प्रारंभ में यह प्रावधान किया गया था कि कोई व्यक्ति जो भारत का, भारत में जन्मा हो वह भारत का नागरिक होगा। लेकिन नागरिकता संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में यह प्रावधान किया गया कि वही व्यक्ति जो भा-, भारत का जन्म से नागरिक होगा जिसका जन्म भारत में हुआ हो, परंतु माता पिता या दोनों में से कोई भारत का नागरिक हो। उसके बाद नागरिकता संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे देखें तो यह प्रावधान इसमें क्या था कि पहले किया गया था कि संविधान के प्रारंभ में केवल पिता के लिए प्रावधान किया गया था। तो इसमें यह बताया गया था कि जो पिता है उसका जन्म भारत में होना आवश्यक है, लेकिन, अ, इस-, इसमें बाद में प्रावधान यह किया गया कि यह प्रावधान किया गया कि कोई भी व्यक्ति जो भारत के बाहर जन्म लिया हो वह भारत का नागरिक तभी हो सकता है जब उसके माता-पिता या दोनों में से कोई एक जन्म के समय भारत का नागरिक रहा हो। उसके बाद अगर हम देखें नागरिकता संशोधन अधिनियम 2003 जो है उसमें यह प्रावधान किया गया कि अगर हम देखें उसके जन्म के समय उसके माता-पिता या दोन-, दोनों में से एक के पास भारत की नागरिकता होनी चाहिए और दूसरे के पास जो है वैलिड डॉक्यूमेंट होना चाहिए, अर्थात वो अब अवैध प्रवासी ना हो। और जो 16 देशों के पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन थे उनको ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया का प्रावधान किया गया उनके लिए। उसके बाद फिर नागरिकता संशोधन अधिनियम 2005 में जो है जो, जो सभी देशों के पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन थे उनको ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया का दर्जा दिया गया, लेकिन पाकिस्तान और बांग्लादेश को छोड़कर, क्योंकि पाकिस्तान और बांग्लादेश जो दोनों थे वो भारत से भी खंडित हुए थे, तो इन्हें छोड़कर जो है ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया का दर्जा सभी देशों के नागरिकों को दे दिया गया। उसके बाद फिर नागरिकता संशोधन अधिनियम 2015 में जो वो था, एक बार फिर इसमें संशोधन किया गया और जो पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन तथा ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया था, इन दोनों का विलय कर दिया गया और इन दोनों को मिलाकर overseas citizen of India card holder अर्थात overseas citizen of India card लागू किया गया। उसके बाद अगर हम देखें 2019 का संशोधन, तो भारतीय नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 में, तो वर्ष 2019 में यह संशोधन किया गया, जिसमें क्या किया गया कि छह समुदायों, जिसमें हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी, ईसाई थे, जो कि पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आए थे। वहाँ पे क्योंकि इनको प्रताड़ित किया जाता था क्योंकि ये मुस्लिम राष्ट्र हैं, तो जब यह बिल पेश किया गया था तो संसद में क्या कहा गया था कि पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से आए गैर मुस्लिम, और जब सुप्रीम कोर्ट में यह बिल पेश किया गया तो इसमें कहा क्या गया कि पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से आए जो अल्पसंख्यक हैं उनको भारत की नागरिकता प्रदान की जाएगी यदि वह 31 दिसंबर 2014 से पहले भारत में प्रवेश कर चुके हैं। और इससे पहले जो 12 वर्ष का प्रावधान था उसको घटाकर 5 वर्ष, मात्र 5 वर्ष कर दिया गया, क्योंकि 2015 में एक बार संशोधन हुआ था तो 2015 को मतलब अगर देखें तो 31 दिसंबर 2014 को बेस मान लिया गया और यह कहा गया कि अगर इससे पहले अगर कोई भारत में अगर आया है तो वह नागरिकता ग्रहण कर सकता है। उसके बाद अगर देखें तो जो फेमा है 99 का act, foreign exchange management act, उसके अनुसार देखेंगे तो एक एनआरआई का कॉन्सेप्ट है। तो एनआरआई कहते किसे हैं, तो ऐसे व्यक्ति, वे लोग जो हैं जो वो भारत में एक साल से एक साल में एक सौ बयासी दिन से कम रहते हैं, या कह सकते हैं एक सौ बयासी दिन या एक सौ बयासी दिन से अधिक जो व्यक्ति भारत के बाहर रहता है उसे हम कहते हैं नॉन रेजिडेंट इंडियन। और एक कॉन्सेप्ट आता है person of Indian origin. Person of Indian origin, तो पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन हम किसे कहते हैं? पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन तो जिनके माता पिता, दादा परदादा, दादी और नाना नानी कोई भी अगर भारत का नागरिक रहा हो तो उसे हम कहते हैं पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन। जैसे अगर हम देखें ऋषि सुनक जो हो गए, तो ये ब्रिटेन के प्रधानमंत्री हैं, ये क्या हैं? तो इंडियन ओरिजिन के प्रधानमंत्री हैं। और लियो वराडकर हैं जो यहाँ आयरलैंड के प्रधानमंत्री हैं, तो ये भी कहाँ के हैं? तो इंडियन ओरिजिन के हैं। और अगर हम देखें तो कमला हैरिस जो अमेरिका की वाइस प्रेसिडेंट हैं, वो भी कहाँ की हैं? तो इंडियन ओरिजिन की हैं। लेकिन 2003 में नागरिकता संशोधन अधिनियम में 16 देशों, जो 16 देश थे, उनके पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन के जो लोग थे उनको ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया का प्रावधान उनके लिए किया गया। और 2005 में जो यहाँ पे था, तो 2005 में यह अधिनियम थोड़ा सा परिवर्तित किया गया और जो 16 देशों की को दिया गया था सुविधा, वह सभी देशों को दे दिया गया, केवल पाकिस्तान और बांग्लादेश को छोड़कर। तो पाकिस्तान और बांग्लादेश को छोड़कर जो सभी देश थे उनके नागरिकों को ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया का प्रावधान दे दिया गया। उसके बाद अगर देखें तो समुद्र पारीय नागरिकता जिसे हम कहते हैं, जो ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया, वो कहते किसे हैं, तो यह प्रावधान सबसे पहले 2003 में लाया गया था, जिसके तहत क्या किया गया था, दो सोलह देशों के नागरिकों के को जो है ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया का दर्जा दिया गया था, जो पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन थे। उसके बाद फिर 2005 में यह सुविधा जो है सभी देशों को दे दिया गया। अपवाद स्वरूप जो थे पाकिस्तान और बांग्लादेश थे। तो लेकिन उसे भारत में कुछ ऐसी सुविधाएं प्राप्त होती हैं, जैसे अगर हम देखें पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन जो ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया है, तो उनको क्या सुविधाएं प्राप्त होती हैं, तो कुछ ऐसी सुविधाएं प्राप्त होती हैं जो अन्य विदेशियों को नहीं प्राप्त होती। जैसे अगर हम देखें तो भारत आने के लिए उनको वीज़ा की ज़रूरत नहीं पड़ती है। शिक्षा संस्थानों में उनके बच्चों के लिए कुछ सीटें आरक्षित होती हैं, जो शिक्षा संस्थान होते हैं भारत के, उनमें कुछ ना कुछ सीटें आरक्षित होती हैं। और पूंजी निवेश के मामलों में कुछ ना कुछ छूट रहती है इनको। और उसके बाद फिर 2015 के अधिनियम में, जो नागरिकता संशोधन अधिनियम 2015 था, उसमें यह प्रावधान किया गया कि जो हमारा पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन है और ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया है, इनका विलय कर दिया जाए और विलय करके सभी दोनों को मिलाकर ओसीआई कार्ड होल्डर अर्थात overseas citizen of India card लागू कर दिया गया, जिसमें यह प्रावधान किया गया कि जो भी अच्छाइयाँ थी पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन वाले मेथड की और जो ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया की जो अच्छाइयाँ थी, उन्हें दोनों को मर्ज कर दिया गया और जो ओसीआई कार्ड था वो जारी कर दिया गया, ओसीआई कार्ड।